नमस्कार, फाइटर समाचार में आपका स्वागत है। पेश है आज 2 दिसंबर शाम सात बजे राजस्थान की खास खबरें। पांच राज्यों के एग्जिट पोल के उलझे आंकड़ों से सभी सियासी दलों की बेचैनी बढ़ गई है। नजदीकी मुकाबले की आशंका के बीच दलों ने बाड़ाबंदी की तैयारी शुरू कर दी है। कांग्रेस पहले की घटनाओं से सीख लेते हुए ज्यादा सतर्क है। सूत्रों के मुताबिक छत्तीसगढ़ के जीते प्रत्याशियों को बेंगलुरु भेजने की तैयारी है। इसके लिए दो चार्टर्ड प्लेन बुक करवाए गए हैं। दूसरी ओर राजस्थान, तेलंगाना में भी पार्टी ऐसे ही तैयारी में है। कर्नाटक के डिप्टी सीएम और कांग्रेस नेता डी के शिवकुमार ने दावा किया कि हाईकमान कह रहे तो वे पांचों राज्यों के विधायक संभालने को तैयार हैं। दूसरी ओर मध्य प्रदेश में तीन एग्जिट पोल में एक तरफा जीत को लेकर उत्साहित भाजपा के नेता जीत के कारण गिनाने में जुटे हैं। वह असंतुष्ट कांग्रेसियों और निर्दलियों से लगातार बात कर रहे हैं। वहीं चार एग्जिट पोल में आगे कांग्रेस ने कार्यकर्ताओं को ध्यान मतगणना में लगाने के निर्देश दिए हैं। पार्टी के मुताबिक सर्वे के आंकड़े सिर्फ ध्यान भटकाने के लिए ही हैं। राजधानी जयपुर में शादी के सात दिन बाद ही एक दुल्हन घर से गहने और कैश लेकर फरार हो गई। पीहर जाने के बहाने महिला घर से निकली, इसके बाद वापस नहीं लौटी। बगरू थाने में हिंगोनिया निवासी 24 वर्षीय दुल्हे ने दी रिपोर्ट में बताया कि उसके गांव में लुधियाना पंजाब के रहने वाले जयविंदर और उसकी पत्नी गगनदीप ने दो से तीन शादियां करवाई थी। उन्होंने उसकी भी शादी करवाने के लिए कहा। उन्होंने पंजाब की रहने वाली लड़की 19 वर्षीय दीप कौर से शादी करवाने की एवज में तीन लाख रुपए मांगे। रिश्ता तय होने पर 9 अक्टूबर को शादी तय हुई। 9 अक्टूबर को उन्होंने दुल्हन को बुलाकर शादी करवा दी। शादी होने पर आरोपियों को तीन लाख रुपए दे दिए। सात दिन बाद पीहर जाने का बोलकर चली गई। दस दिन तक वापस नहीं लौटने पर कांटेक्ट किया। शादी करवाने वाले और दुल्हन ने बात करने से मना कर दिया। अलमारी खोलकर देखी तो सोने की चेन, अंगूठी और दस हजार रुपये गायब मिले। पुलिस मामले की जांच कर रही है। पाली जिले में सोजत अपर जिला एवं सेशन न्यायालय ने पत्नी की हत्या के आरोप में पति को आजीवन कारावास और पचास हजार रुपये का जुर्माना लगाया है। न्यायाधीश नीतू आर्य ने चार वर्ष पुराने मामले में ये फैसला सुनाया है। सिसरवादा निवासी आरोपी भंवर सिंह ने अपनी पत्नी टमर कंवर की हत्या कर दी थी। अपर लोक अभियोजक गजेंद्र सोनी ने बताया कि परिवादी सिसरवादा निवासी प्रताप सिंह राजपूत ने दी रिपोर्ट में बताया कि गोविंद सिंह जो फुलिया ग्राम में सरकारी स्कूल में अध्यापक है, जिनका उसके पास फोन आया और उसे बताया कि उसके भाई भंवर सिंह ने गांव सिसरवादा में पत्नी टमर कंवर की हत्या कर दी है। घर पर पुलिस आई हुई है। रिपोर्ट पर सोजत रोड पुलिस ने मामला दर्ज कर जांच कर भंवर सिंह के खिलाफ कोर्ट में आरोप पत्र पेश किया।
राजस्थान विधानसभा चुनाव 2023 के मद्देनजर निर्वाचन विभाग के निर्देश पर प्रदेश में विभिन्न एनफोर्समेंट एजेंसियों की ओर से आदर्श आचार संहिता लागू होने के बाद से अब तक 703 करोड़ रुपए मूल्य की अवैध नकदी और अवैध सामग्री जब्त की गई है। प्रदेश में गत विधानसभा आम चुनाव में पूरी आचार संहिता के दौरान की गई जब्ती के मुकाबले में अब तक 10 गुना बढ़ोतरी हो चुकी है। मुख्य निर्वाचन अधिकारी प्रवीण गुप्ता ने बताया कि प्रदेश के 14 जिलों में अलग अलग एजेंसियों की ओर से अब तक 20 करोड़ रुपए से अधिक की जब्ती की गई है। अब तक राजस्थान पुलिस चार सौ तिरालीस पॉइंट आठ जीरो करोड़ रुपए मूल्य की जब्ती कर चुकी है। आयकर विभाग ने बहत्तर पॉइंट पाँच जीरो करोड़ रुपए मूल्य की नकदी और सामग्री जब्त की है, जबकि राज्य आबकारी विभाग और राज्य जीएसटी विभाग की ओर से क्रमशः अठारह पॉइंट छह पाँच करोड़ रुपए और एक सौ सत्रह पॉइंट एक तीन करोड़ रुपए मूल्य की जब्ती की गई है। पंजाब के फरीदकोट में परिवार को जान से मारने की धमकी देकर आरोपी ने तेरह वर्षीय छात्रा को अपने पास बुलाकर जबरन घर ले जाकर रेप किया। पीड़िता के पिता की शिकायत पर पुलिस ने आरोपी को दुष्कर्म व अन्य अपराधों के तहत नामजद कर लिया है। पीड़िता के पिता ने बताया है कि 25 नवंबर की सुबह उनकी बेटी स्कूल गई थी, मगर वह स्कूल में छुट्टी होने पर घर नहीं लौटी। बेटी को ढूंढा पर कहीं पर पता नहीं चला। फिर दूसरे दिन यानी बेटी मुदकी के बस स्टैंड पर मिली। पूछने पर बताया कि उससे आरोपी रवि निवासी नवा किला फरीदकोट ने फोन करके कहा कि वह उसके पास नहीं गई तो वह उसके परिवार को मार देगा। आरोपी उसे अपने घर ले गया और जबरदस्ती शारीरिक संबंध बनाए। ऐसा ही सतपाल सिंह ने बताया कि मुकदमा दर्ज किया है। फिलहाल आरोपी पुलिस की पकड़ से बाहर है, जल्दी उसे पकड़ लिया जाएगा। अजमेर जिले में मां जब प्रेमी से मिलती थी तो आठ वर्षीय बेटा विशाल घर में ही होता था। शाम को जब पिता घर आते तो वह सारी बातें उन्हें बता देता था। इससे परेशान होकर मां ने प्रेमी के साथ मिलकर अपने ही बेटे का मर्डर कर दिया। विशाल को पहले भांग पिलाई, फिर फ्रूटी में मिलाकर जहर दिया और मासूम की हत्या कर दी। अजमेर के नसीराबाद सदर थाना और जिला स्पेशल टीम ने 28 नवंबर को मिले मासूम के शव के मामले में खुलासा किया है। हत्या विशाल की मां अड़तीस वर्षीय संगीता और उसके 20 वर्षीय प्रेमी लाला राम ने की थी। पुलिस ने दोनों आरोपियों को विजयनगर से गिरफ्तार कर लिया। संगीता ने पुलिस को कहा, चाहे आप हमें गिरफ्तार कर लो, लेकिन हमारी शादी करवा दो। विशाल के पिता ने बताया कि 27 नवंबर की सुबह विशाल की मां संगीता उसे लेकर अपने प्रेमी लालाराम के साथ भाग गई थी। नॉर्थ ईस्टर्न रेलवे ने अप्रेंटिस के 1104 पदों पर भर्ती प्रक्रिया शुरू कर दी है। भर्ती के लिए दसवीं पास अभ्यर्थी 24 दिसंबर तक website Indian railways dot G O V dot in पर आवेदन कर सकते हैं। भर्ती के लिए सामान्य, ओबीसी, ईडब्ल्यूएस वर्ग के अभ्यर्थियों का आवेदन शुल्क सौ रुपये, व एससी व एसटी वर्ग के अभ्यर्थियों का आवेदन निःशुल्क रखा है। भर्ती के लिए 15 से 24 वर्ष आयु वर्ग के अभ्यर्थी आवेदन कर सकते हैं। आयु की गणना 25 नवंबर 2023 को आधार मानते हुए की जाएगी। योग्यता 50 प्रतिशत अंकों के साथ दसवीं उत्तीर्ण जरूरी है। जोधपुर की एडीजीएम कोर्ट ने कहा है कि अवैध संबंध में रहने वाली पत्नी भरण पोषण की हकदार नहीं है। जज प्रकाश चंद मीना ने नीतू बनाम सुनील के मामले में आदेश दिया कि पत्नी पति को छोड़कर अवैध संबंध में रह रही है, साथ ही भरण पोषण की मांग भी कर रही है। ऐसी स्थिति में वह भरण पोषण की हकदार नहीं होगी। एडवोकेट हेमंत कुमार आसेरी ने बताया कि सुनील की शादी 2016 में हुई थी। उसकी पत्नी नीतू 2020 में घर छोड़कर बॉयफ्रेंड धीरज के साथ चली गई। नीतू ने पति के खिलाफ घरेलू हिंसा में मुकदमा दर्ज करवाया। इस पर कोर्ट ने आठ हजार रुपये महीना भरण पोषण के ऑर्डर दिए। नीतू और उसके पति के बीच एक शर्त पर राजीनामा हुआ कि पति नीतू के अकाउंट में आठ हजार रुपये जमा करवाएगा, लेकिन वह बॉयफ्रेंड के साथ नहीं रहकर ससुराल में रहेगी। राजीनामे के बाद भी जब नीतू ससुराल नहीं आई तो सुनील ने उसके अकाउंट में पैसे भेजना बंद कर दिया। इस पर नीतू ने अपने वकील मदन बलाई के मार्फत कोर्ट में घरेलू हिंसा में अक्टूबर 2022 को फिर से मुकदमा दर्ज कर दिया था। आम आदमी पार्टी के प्रदेश उपाध्यक्ष और खन्ना से विधायक तरुणप्रीत सिंह सौंद ने 60 लाख रुपए का घपला पकड़ा है। इस घपले का पर्दाफाश करने में आप विधायक की मदद कांग्रेस के ब्लॉक समिति चेयरमैन सतनाम सिंह सोनी ने भी की। दोनों नेताओं ने पार्टीबाजी से ऊपर उठकर भ्रष्टाचार के खिलाफ ट्रैप लगाया, जिसमें वे कामयाब हुए। विधायक ने यह मुद्दा सीएम भगवंत मान और पंचायत मंत्री लालजीत सिंह भुल्लर तक पहुंचा दिया है। संबंधित बीडीपीओ मौके से फरार बताया गया, जिसके खिलाफ जांच की मांग की गई। विधायक सौंद ने बताया कि उन्हें काफी समय से शिकायतें मिल रही थी कि पंचायती विभाग में सरकारी फंडों का दुरुपयोग हो रहा है, जिसे लेकर उन्होंने ब्लॉक समिति चेयरमैन सोनी से मिलकर योजना बनाई। जांच में विभिन्न प्रकार के काम दिखाकर 60 लाख रुपए कंपनियों में ट्रांसफर कर दिए। यह एक बड़ा घपला है जिसकी जांच करवाई जाएगी। अगर बीडीपीओ की गलती सामने आई तो बख्शेंगे नहीं। भरतपुर के नवगठित डीग जिले के खो थाना पुलिस ने नाबालिग से रेप करने वाले आरोपी को गिरफ्तार किया है। आरोपी पिछले चार सालों से फरार चल रहा था। पुलिस ने आरोपी पर पाँच हजार का इनाम भी घोषित किया हुआ था। आरोपी ने चौदह साल की नाबालिग से बलात्कार किया था। थानाधिकारी गिरिराज सिंह ने बताया कि 2020 में बरई गांव के रहने वाले रामलखन के खिलाफ एक चौदह साल के नाबालिग ने परिजनों ने रेप का मामला दर्ज करवाया था। मामला दर्ज होने के बाद से रामलखन फरार चल रहा था। पुलिस ने आरोपी पर पाँच हजार का इनाम भी रख दिया। उसके बाद भी आरोपी पुलिस की गिरफ्त से दूर रहा। मुखबिर की सूचना पर पुलिस ने आरोपी को अलवर जिले के सौतका गांव में दबिश देकर गिरफ्तार कर लिया।
हरियाणा के अंबाला जिले में बाइक सवार पेंटर का रास्ता रोक मारपीट करने और एक लाख बीस हजार रुपये लूटने का मामला सामने आया है। घटना नारायणगढ़ थाना क्षेत्र के गांव लाहा से बतौरा कच्चा रास्ते की है। बाइक पर आए नकाबपोश तीन बदमाशों ने वारदात को अंजाम दिया। गांव खानपुर राजपुताना निवासी पवन कुमार ने बताया कि उसने नारायणगढ़ में जेवर गिरवी रखे हुए थे। वह जेवर लेने के लिए उसे गांव अकबरपुर से अपनी बहन के साथ लेकर नारायणगढ़ जाना था। वह अपनी बाइक पर घर से गांव अकबरपुर के लिए चला था। जब वह गांव लाहा से बतौरा कच्चे रास्ते पर पहुंचा तो बाइक सवार होकर आए तीन लड़कों ने रास्ता रोककर उसके साथ मारपीट की और उसके जेब से एक लाख बीस हजार रुपये निकाल लिए गए। पुलिस मामले की जांच कर रही है।